गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर इलेवन आई है, तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे। मैथ्स की worksheet है, लिख लेंगे अपना नाम, अपने टीचर का नाम, डेट आप लोग लिख लेंगे। नमस्ते बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। माई सेंस ऑफ टच, आज हम लोग पढ़ेंगे अपने उस सेंस के बारे में जिसे हमें महसूस होता है कि किसी ने हमें छुआ, किसी ने हमें मारा, है ना। ये हमें कैसे पता चलता है? या हमने इस चीज़ को छुआ ये ठंडी थी, या इस चीज़ को छुआ ये गर्म थी, है ना। तो इस चीज़ को आज हम लोग पढ़ेंगे। तो लिखा है बच्चों, कल मैं दोपहर में छत पर सूखे कपड़े लेने गई। जैसे ही मैं कपड़े उतारने के लिए छत पर पहुंची तो छत का फर्श बहुत गर्म था। मैं भागते हुए छाया वाली तरफ गई जहां फर्श ठंडा था और मेरी चप्पल भी थी। फिर मैंने अपनी चप्पलें पहनी और रस्सी से कपड़े उतार लिए। अच्छा बताओ कि मुझे ठंडा और गर्म कैसे पता चला? तो बिल्कुल सही पहचाना आपने, अपनी त्वचा से छू कर महसूस करके, है ना। यानी हम अपनी त्वचा से उस चीज़ को छूते हैं या उसे महसूस करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि कौन सी चीज़ ठंडी है, कौन सी गर्म है, कौन सी मुलायम है, कौन सी सख्त है, ये सारी चीज़ें हमें पता चल जाती हैं। तो लिखा है मैं कई तरह की चीज़ों को अपनी त्वचा से महसूस करता या करती हूँ। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम अपने त्वचा से पता करते हैं कि ये चीज़ ठंडी है, ये चीज़ गर्म है, ये चीज़ मुलायम है यानी सॉफ्ट है, ये चीज़ हार्ड है यानी सख्त है, है ना। लिखा आइए मिलकर ये गीत गाए, क्या सख्त और क्या नर्म, क्या ठंडा क्या है गर्म, जब सर्दी या गर्मी आए मेरी त्वचा मुझे बताए, आओ छूकर मैं बताऊं बात अपनी सबको समझाऊं। तो उम्मीद करती हूँ आपने ये गीत गा लिया होगा अच्छे से। आप लोग इसे दोबारा से पढ़ेंगे, गाएंगे, याद करेंगे ज़बानी, ताकि आप लोग अपने टीचर्स को सुना सकें। अब यहाँ आपको तीसरा क्वेश्चन लिखा है, आइए उन चीज़ों को हाथ के चित्र से मिलाएं जिन्हें हम छू सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, उन चीज़ों को मिलाएंगे जिनको हम लोग छू पाते हैं, जैसे कि फूल को हम छू सकते हैं, दरख्त को छू सकते हैं, है ना। चांद को नहीं छू सकते, चांद बहुत दूर है। प्लेट, चम्मच, फोर्क, स्पून, है ना, इसे छू सकते हैं। इसके अलावा कॉपीज़ को छू सकते हैं, स्टार्स को नहीं छू सकते, हाँ हैंकरचीफ को छू सकते हैं, बल्कि हैंकरचीफ नहीं, ये कुशन है, ठीक है। इंद्रधनुष को भी नहीं छू सकते। तो इस तरह से जिन्हें हम छू सकते हैं उन्हें हमने मैच कर लिया, जिन्हें जिन्हें नहीं छू सकते हैं उन्हें हमने काटी लगा दी। अब लिखा है अब नीचे दी गई चीज़ों में से आपको जो चीज़ें छूने पर मुलायम लगेंगी उन पर गोला लगाइए। तो अब जो चीज़ें मुलायम हैं उन पर आपको गोला लगाना है, जैसे कि सोफ़ा मुलायम होता है, है ना, आपका टेडी बियर मुलायम होता है, दरवाज़ा मुलायम नहीं होता, चाबी भी मुलायम नहीं होती, लेकिन हमारी वुलन क्लोथ जो कैप है ये मुलायम होती है, हमारी ड्रेस मुलायम होती है, कार, बॉक्स या बॉल ये सब मुलायम नहीं होते।
ठीक है, तो जो जो मुलायम थे हमने उन पर गोला लगा दिया। आप देखिए आपको आगे क्वेश्चन लिखा है, चलिए अब आप अपने आसपास की किसी सख्त, मुलायम, गर्म या ठंडी चीज़ का नाम बताइए। तो देखिए अब आप बताइए जल्दी जल्दी आपके आसपास क्या क्या चीज़ें गर्म हैं। अगर हम गर्म बोले तो हमारे पास चाय है जो कि गर्म है, जो हम सुबह नाश्ते में पीते हैं, है ना, चाय गर्म हो गई। ठंडी में बात करें अगर तो हमारे पास ठंडी में क्या है, ठंडा पानी है, कोल्ड ड्रिंक है, है ना। इसके अलावा अगर हम सख्त में बात करें तो हमारा मोबाइल जो है वो सख्त है, ठीक है, मोबाइल सख्त है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो मुलायम चीज़ है तो हमारा तकिया, जो कुशन्स होते हैं ये सब मुलायम हैं जिन्हें हम छू पाते हैं, नर्म होते हैं ये, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख लेंगे। यहाँ टीचर से कहा गया आपकी मदद करें, आपके पेरेंट्स से कहा गया आपकी हेल्प करें चित्र वगैरह बनाने में। इसके अलावा यहाँ आपको पेरेंट्स को कहा गया है बच्चों से चर्चा कीजिए कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें छूने से हमें बचना चाहिए, जैसे आग, है ना, खुले स्विच या बिजली के तार इत्यादि, या फिर कांटेदार पौधे जिसके अंदर कांटे लगे हों, ये सारी चीज़ें हमें नहीं छूना चाहिए। चलिए तो आज की worksheet को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.